क्वेश्चन नंबर सिक्स, ये ब्रैकेट लगा हुआ है और उसके अंदर फोर अपॉन थ्री की पावर माइनस वन, फिर बीच में माइनस है, फिर वन अपॉन फोर की पावर माइनस वन और उस पूरे ब्रैकेट के बाहर माइनस वन है। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, देखिए। अगर मैं देखूं तो ये जो ब्रैकेट है इसके अंदर की चीज़ पहले सॉल्व करनी पड़ेगी, और यहाँ फोर अपॉन थ्री की पावर माइनस वन है। मैंने बताया था जब भी निगेटिव पावर हो उसे तो पॉजिटिव करना ही है, तो यानी कि इसको पॉजिटिव करने के लिए इसका रेसिप्रोकल करना पड़ेगा फोर अपॉन थ्री का। तो क्या लिखेंगे, थ्री अपॉन फोर। अब पावर कितनी हो गई है इसकी, पॉजिटिव वन, इसके ऊपर वन लिखते जो कि लिखना जरूरी नहीं है क्योंकि एक ही बार लिखना था। माइनस वन अपॉन फोर का रेसिप्रोकल करोगे तो फोर अपॉन वन, ठीक है, और पावर लिखते हो उसके ऊपर पॉजिटिव वन जो कि लिखना अब भी जरूरी नहीं है। तो यानी कि ये चीज जो है ये अंदर का पूरा ब्रैकेट सॉल्व करके आ गई है, ठीक है, अंदर का सारा कंटेंट हमने सॉल्व कर दिया, ये आया, और उसके ऊपर पावर कितनी है, माइनस वन, ठीक है। अब पावर पॉजिटिव करने से पहले इसको हम सॉल्व कर लेते हैं। तो देखिए अगर मैं इसको सॉल्व करूं एलसीएम लेके, तो यहाँ साइड से कर रहा हूं मैं, तो एलसीएम फोर आता, थ्री ऐसे ही लिखते, माइनस वन को फोर बनाने के लिए फोर से मल्टीप्लाई, इससे सिक्सटीन, तो यानी कि माइनस का थर्टीन अपॉन फोर, ठीक है, आप माइनस करके देख लेना। यानी कि ब्रैकेट में जो कुछ भी है वो सॉल्व करके थर्टीन अपॉन फोर आया है और उसकी पावर माइनस वन है। और मैंने आपको बताया था निगेटिव पावर तो कभी रखते ही नहीं है, तो इसको पॉजिटिव करने के लिए इसका रेसिप्रोकल करना पड़ेगा माइनस थर्टीन अपॉन फोर का, तो माइनस का फोर अपॉन थर्टीन और पावर आती प्लस वन, जो कि लिखना जरूरी नहीं है क्योंकि किसी भी नंबर की पावर वन वही नंबर होता है। तो यही हमारा क्या है आंसर, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।